गुड मॉनिंग बच्चो गुड मानिंग और सुना बच्चो क्या हाल है बस अपड़िया आप अपना सुना ये क्या बोला एक पीके तु हमेंसा मार कने वाली बाद मत किया कर समझा कल तु स्कूल के उनहीं आया था ये वो कल मेरे घार पूजा थी अच्छ अच्छ नौरात्री चला था ना तो पूजा तो रहेगी तो परसो क्यों नहीं आया था जी परसो मेरे घार पिरिया थी अब ये तेरी तो पूजा पिरिया को लेके नौरात्री मना रहा है चल बैट सुजर कहीं का चल कालिया खड़ा हो जा तो कालिया चल बता काटे भरे रास्ते में तेरा साथ कौन देगा माँ बाप पत्नी या भाई या बहन सर चपल क्या चपल चपर सुगर कही चले बता इंडिया में सबसे जादे बरब कहा गिरता है सर जी दारू के गिलास में अब या पुडबक पगला गया है क्या है चल बट चल तू खड़ा हो जा अरे सर आप उस छोटे बच्चे से क्या पूछ रहे है जो भी पूछना हमसे पूछिये न अच्छा जो भी पूछूँगा उसका जवाब तू दे देगा अरे हाँ सर आप पूछिये तो हाँ तो चल बता पांच मेंसे पांच घटाने पर कितना बचेगा अता नहीं सर अबे तेरी तो अभी तो बोल लाँ था कुछ भी पूछो बता दूँगा सुगर कहीं का मान ले तेरे पांच बटूरे है और मैं पांच बटूरे तुससे ले लूँ तो तेरे पास क्या बचेगा अरे सर सेंपल छोला क्या छोला अबे बुर्बक कहीं का जिन्दगी भर तो ऐसे छोला भटू रखाते ही रह जाएगा अरे सर छोड़ देजिए प्लीज तो आप ही बताईए ना क्या बचेगा कुछ नहीं या अरे कुछ नहीं बचेगा अबे नालाइकों मुझे तो ऐसा लगता है तुम लोग को पढ़ाते पढ़ाते ना कहीं मैं न पागल हो जाऊँ पूरा कलास नालाइकों से भरा पढ़ा है मेरे एक भी परसन का सही उत्तर नहीं दे पा रहे है नालाइक अरे सर इतना कठिन-कठिन परसन पूछोगे तो कौन उत्तर दे पाएगा पोड़ा आसान परसन पूछिए ना फिर देखिए यूँ जबाद दूंगा यूँ अच्छा बेटा मेरा परसन बहुत कठिन रहता है तो चल मैं तुस्से एक असान परसन पूछता हूँ लेकिन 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 अगर तू उस परसन का उत्तर सही से नहीं दे पाया तो बेटा तुझे सुगर बना के मारूँगा बको मतलब पूछो चले ये बता ताज माहिल किसने बनाया क्यों सर अच्छी नहीं बनी या क्या अबे बुडबग मेरा मतलब है किसने पनवाया है ये ठेकेदार ने काहे अब भी काम किये थे पैसा नहीं मिला का चुपकर सुगर कहीं का तुस्से परसन करना ही बेकार है ए इधर सुन दोबी का कुट्ता न घर का न गाड का चले कैसा ही आओ सेंटेस बना के सुनातो सर सानिया मिर्या का बच्चा न भारत का न पाकिस्तान का अबे चुपकर सुगर कहीं का तेरी तो रुप सर सानिया मिर्या का बच्चा न भारत का न पाकिस्तान का अगर चुपकर सुगर कहीं का तेरी तो रुप अरे सर सर छोड़ देजिए प्लीज जब देखो तब उल्टी सीधी बाद जब देखो तब अरे सर जी आपी उल्ट सीधा प्रसन पूछते हैं तो क्या करें कोई अच्छा परसन पूछी अच्छा सुन इदहें देख अब मैं जो भी परसन पूछूंगा उसका जबाब तू फटा फट देना एक बखो सौरी सर जी पूछिए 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 चल बता भारत की राज़धान ही क्या है सर फटा फट अबे भारत का परधान मंत्री का होना है फटा फट अबे तेरी तो अबे फटा फट अरे कमाल है अरे सर जी आपी ने तो कहा है जो अबी परसन पूछूंगा उसका जवाब फटा फट देना जाड़ा तू सुगर का सुगर ही रहेगा चल बट चलो तुम खड़ी हो जाओ चलो बताओ भारत की राज़धान ही क्या है सर दिल्ली अरे वा बेटी देखो अबे ओ लंबेवार वाले देखो कुसी को इससे अरे सर क्या देखो यह परसन का उत्तर तो हमें भी मालूम है कोई दूसरा परसन पूछिये तब देखिये अच्छा रूप चलो बेटी बताओ भारत में कितनी राज्य है सर अक्ठाइस देखा अबे टूब म चुलो भर पाने में बेटी तुमीनी की गाउं की हो ना जी सर घर पर यह लफंगे पढ़ते वरते नहीं है क्या पिल्कुल नहीं सर यह पूरे दिन बाइक से गाउं गाउं चक्कर काड़ते हैं अरे क्या बोलने यह पगली पगला गई है क्या और तो अरे सर जूग भी खे सर जी इनसे पोएम सुनाने को बोलिये फिर देखिये ठीक है बेटी तुम बढ़ जाओ चल तु सुगर कई का खड़ा हो चल अरे सर आप बार बार हमें ही क्यों खड़ा कर रहे हैं और भी तो बच्चे हैं उनसे पूछिए अबे चुप मैं टीचर हूँ मेरे जिससे मन करे पूछूंगा चल तूना मुझे कोई पोएम सुना अरे अब इस पोटे को कौन सा पांस माओं सर मचले जल की रानी है रात को तल के खानी है तो अब क्या वो ला पागल हो गया क्या चल बैट चल काल कि खड़ा हो चल बता रात को भारत में सबसे ज्यादा चुमा जाने वाला उपकरान कौन सा है सर पियर फोन का माई अबे चुप तू भी उसी के गाओं वाला है ना जल दूसरा परसन बता रजनी कांत का फिलम दै रोबोट से तुम लोगों को क्या सिख मिलती है सर लड़की स्रिप आदमी का नहीं मसीन का भी दिमाग खराब कर स अबे तुम नमूनों को यार कहां से एड़ीशन हो गया चल तीसरा बता भारत की सबसे खतरनाग नदी कौन सी है सर वाओ ना वो कैसे क्योंकि इसमें सब बै जाते हैं धन्यों परभू धन्यों चल बेटा लाश्ट सवाल पूछ रहा हूं अगर बेटा इसका उत्तर गलत द अरे सर रूलाएंगे क्या आप ऐसा मत बोलिये प्लीज सही बता रहा हूं बेटा सही मैं परेशान हो गया हूं तुम लोगों से ठेक ठेक सर जी पूछिए चल बता बहू बचन किसे कहते हैं सर जी जब बहू अपने ससुराल वालों को खरी खोटे सुनाती है तो उसे पहू हो गया हूं तुम लोग से अरे पतिया नत्या पटना भाव दिवरा ढोड़ी चटना भाव दिवरा ढोड़ी चटना भाव क्या बात है क्या बात है क्या बात है क्या मतलब है अरे सर आप इस्कूल में इतना सलील गाना गार है सरम नहीं लगती आपको फिर कर दिया मौल खराब अब अब असुगर कहीं का जो ये गाना लिखा है गाया उसे सरम नहीं आई तो हमें किस बात कि सरम आईगी वे चलिए ठीक ठीक सर मानता हूँ लेकिन सर कहीं ऐसा ही चलता रहा तो इस देश का क्या होगा देश का क्या होगा अब यह गाने में देश कहां से आगया बे और वैसे भी तूर कहीं का इस देश का परधान मंतरी है बस सर बस बहुत हम लोग मार खा लिए अब नहीं खाएंगे फिर क्या खाएगा बे कुछ नहीं अब सूर का मैं देख रहा हूं तेरा नाटक बहुत हो रहा है इदर देख इदर पीके चल तू यह बता तू यहां पढ़ने आता है तुझे सबसे जादे मन किस चीज में लगता है यहां अबे मेरा मतलब है कि तू यहां पढ़ने आता है तेरा मन यहां किस चीज में सबसे ज सर चोड़ी पटाई में मेरा बहुत मन लगता है सर अबे तेरी तो क्या बोला वे अरे सर छोड़ देजिए गलती से निकल गई मेरी जुबान तोट गई मैं कुछ और कहना चाहता था बहाना अरे नई सर आपकी कसम अबे मेरी जूटी कसम खाता है सर सर मैं यह कह रहा था मेरा मन गाना गवाई में लगता है चल ठीक है तेरा मन गाना गवाई में लगता है आज तु मुझे गाना सुनाएगा ठीक है सर और हाँ सुन मैं जिस नाम से बोलूगा ना उसी नाम से गाना सुना ना ठीक है हाँ हाँ sir ठीक है तू मुझे पहले c से सुना हाँ लोग सुनो 2019- solamente के पीछे पेच्छे की तेरी तो अब शुबर काइं कहीए तो कहा सी स सुना मुझे जौन हा था छुना या है अबे तु EU छोड़ तू मुझे जी से सुना जी से लो सुना दद्दा उसमें क्या एरे गोरे गोरे काल तेरे छाती पी मुसम्मी अबै चुप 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 वाला एक कही का सुगर कभी कभी तु मुझे बता रहा था कि असलील गाना सरम नहीं आती और तु ये गार आए असलील नहीं है अरे तु सर आपी तु पूछ रहे सी से गाओ जी से गाओ तु जो मुझे आ रहा हो गार आओ ठेक है ठेक है बेटा थोड़ा धंका गाले स्कूल है ठेक है बोलो किस से गाऊं तो न दी से सुना दी से न सुनो अरे दिन में लेती है रात में देती है कब से बोल ला हूं सही गाना गा सही गाना गा लेकिन नहीं तू अपनी वाली ही कर रहा है अब एक क्या है हराम खोर दिन में लेती है रात में देती है सर गाना गाना रूंग मैं बताता हूं यह गाना है की नहीं तेरी तो अरे यार आज तो बहुत लेट हो गया क्या करूं आइडिया पीके कहां जा रहा चल बट जी सर कालिया देखा दिमाग अरे वा यार पीके क्या दिमाग लगाया मनना पड़ेगा तुझे आ तो वेटा पीके चल खड़ा हो अरे सर अभी खड़ा ही हूं बैठा कहां आँ ठीक है चले बता यह बोड पे क्या लिखा है क्या अब यानो डबलू याले डी जी ए अब यह तेरी तो रहा है क्या सुगर कही का द्यान से पर देख क्या लिखा है क्या अभै अब अब सुगर कही का यह नोलेज लिखा अब यह यार यहार तो यहन के जी के क्या इस सर पागल हो गया क्या अरे सर आप ध्यान से पढ़ो पहले यह नहीं क्या है कासे कभूतर वाला क्य अब तेरी तो कभूतर के बाप साइलेंट वर्ड है है साइलेंट वर्ड सर यह क्या होता है अब तु रहने दे तु नहीं समझ पाएगा अगर मैं तुझे समझाने बैठूंगा ना तो जो मैं पढ़ाई बच्पन से किया हूं वह भी मैं भूल जाओंगा मैं तुझे जानता हूं सुगर कही का तेरे समझ में क्या आता है अरे तो सर वही पूछो ना जो मेरे समझ में आता है हाँ ठीक है चल गाना सुना अरे ये लो दद्दा उसमें क्या है जिंदा रहने के लिए तेरी कसम ओ सोरी जिंदा रहने के लिए आपकी कसम ये गुदुग अभे तुम लोग भी वोलो ना तेरी तो अभे नहीं तेरे सूवर थोड़ी बनना है गाना गाना गवाई में जितना मन तेरा लगता है अगर उतना मन तुपढाई में लगाता ना तो अधर साल फेल नहीं होता हूं लड़ा नालाइक कहीं का कल इस्कूल क्यों नहीं आया था सर मैं बताऊं तू क्या बताएगा बे पूछ इससे रहूं तू क्या बताएगा अरे सर वही तो बता रहा हूं कल इस्कूल क्यों नहीं आया था सर एकल लड़की देखने गया था लड़की देखने, अबे पढ़ेगा नहीं क्या, पढ़ूंगा सर, अबे क्या पढ़ेगा तू, साधी होनेक बाद तेरी बीबी पढ़ने देगी, अरे, पढ़ने क्यों नहीं देगी सर, अबे वो तो बाद में पता चलेगा, अबे तुझे जिन्दगी का कलवा सच पता नह सब्सक्राव कर भी ब Всемने सब्सक्राइब कर यदर सुने की लड़ी अपने पिता के घर होती है तो रानी बन्कर रहती ऑपर पहले पूरी बात सुनेगा मिफ़ा बताइब और जब पहली बार से ँराल जाती ए लच्छ में बनकर जाती है और सउसुराल में कर दो कर दो कर दो कर दो नहां कर दो